बहुत ही जबरदस्त bearing की सीरीज है uc bearing, जिसको मैं बोल देता हूं pillow unit bearings. तो आज बताएंगे पिलो bearing के बारे में, पूरी जानकारी लेने के लिए बने रहिए वीडियो में अंत तक। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel technical shadab sir. तो चलिए शुरू करते हैं। तो जो पिलो bearings होते हैं यानी कि uc series के bearing, इनमें हमारे हाउसिंग्स की जरूरत नहीं पड़ती, यानी कि जो bearings होते हैं वो ऑलरेडी ब्रैकेट या हाउसिंग्स के अंदर फिटिंग होते हैं। क्या होता है कि पूरा bearings लेके जाके यानी कि किसी रोल या पोजीशन पे कहीं जॉब पर हम आराम से फिटिंग कर सकते हैं पूरे पूरे bearing की। इसमें कोई अलाइनमेंट की या किसी हाउसिंग ब्रैकेट की जरूरत नहीं होती। जो पिलो bearings होते हैं यानी कि uc series होती है, ये हमारे दो तीन तरह के मैक्सिमम यूज होते हैं, जैसे पी या फिर एफ एल या फिर एफ सी, इन सीरीज के हमारे bearing मैक्सिमम यूज होते हैं। लेकिन ये कितना टाइप के होते हैं, ये हमारे पूरे चौदह टाइप्स के होते हैं और मैं चौदह के चौदह आज इस वीडियो में बताऊंगा। तो देखिए, मैंने uc bearings की जो मेरी सीरीज होगी ये मैंने बोर्ड पर लिख दी है uc, चौदह बार मैंने uc लिख दिया। अब चौदह बार uc की लिखा है क्योंकि किसी भी bearings में uc जरूर लिखा आएगा, यानी कि uc तो फिक्स है। अब इनके आगे एक सीरीज और होगी जिससे ये पहचान कर लिया जाएगा कि ये किस टाइप का bearing है, यानी कि uc के अंदर भी अलग-अलग टाइप्स आते हैं, यानी कि चौदह टाइप्स आते हैं। तो मैं यहां पर लिखूंगा, ये मेरा हो जाएगा पी यानी कि ucp, ये हो जाएगा मेरा एफ, ठीक। तो ऐसे ही मैं लिखता जा रहा हूं, यानी कि एफ एल हो गया, एफ सी हो गया, एफ एस हो गया, और ये हो गया हमारा T, F B, P A, L P, P H, I P, F A, C और एच ए। यानी कि मैं क्या देख रहा हूं कि uc तो मेरा कॉमन है सबके अंदर, uc देखेंगे सबके अंदर आ रहा है, और उसके आगे bearings की एक डिजिट लिखी है कोई ना कोई, यानी कि यहां पर पी लिखा है तो यहां पर एफ लिखा है, यहां पर एफ एल लिखा है। तो इनके क्या है कि इनके जो हमारे ब्रैकेट्स या होजिंग है उसके अलग-अलग डिजाइन हो जाते हैं। कैसे डिजाइन हो जाते हैं वो मैं फोटो के साथ में आपको दिखाता हूं, जिससे आपको बड़े आसानी के साथ में पहचान हो जाएगी। और मैं ये आपको ये भी बताऊंगा कि इसमें कहां पर क्या डिफरेंस है, क्योंकि इसमें बहुत सारे क्या है सिमिलरली है। जैसे हमारा पी है तो ये क्या आ गया हमारा पी ए, यानी कि पी ए और पी दोनों एक जैसे से ही है, थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है। तो क्या है चलिए देखेंगे। सबसे पहले ucp, ये सबसे ज्यादा यूज होने वाला bearing है, इसलिए मैंने सबसे ऊपर लिखा है नंबर एक पर, और इसी को हम pillow block bearing भी कहते हैं। ये जो मैंने लिखा है pillow block unit, ये हम इसी पी को कहते हैं। पी वाली जो सीरीज होगी इसी को कहेंगे, इसलिए इसका नाम pillow block unit लिखा गया, ठीक है। तो देखिएगा, ये मेरा पी का फोटो दिखाता हूं bearing का, स्क्रीन पे देख लीजिएगा। इसमें क्या हो रहा है कि ये बिल्कुल दोनों साइड में, यानी कि दो बोल्टिंग पर हमारा आसानी के साथ रुक जाता है। ये इसका फोटो सबसे ज्यादा यूज होने वाला bearings यही है। इसके आगे आता है मेरा एफ।
एफ सीरीज कौन सी होगी, यानी कि जिसमें चार बोल्टिंग होगी फ्लेंज पर, फोटो में आप देख सकते हैं ये हमारी एफ सीरीज होगी। अच्छा, एफ सीरीज और आगे आता है इसमें हमारा F C series. F C और एफ सीरीज में क्या फर्क होगा, यानी कि एफ सी सीरीज जो हमारी आएगी वो स्क्वायर फ्लेंज में आएगी, और सिर्फ अगर सिंगल एफ है या एफ एस है, याद रखेंगे एफ और एफ एस दोनों एक ही बात है, यानी कि चकोर में आएंगी फ्लेंज में। और अगर हमारा स्क्वायर फ्लेंज आ गया, यानी कि चार बोल्टिंग है लेकिन स्क्वायर आ गया, तो क्या होगा, हमारा एफ सी सीरीज आ जाती है। अब इसके बाद आता है हमारा एफ एल। एफ एल भी हमारा दो बोल्टिंग पर यूज होता है। इसका फोटो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ये हमारा एफ एल है। इसके आगे आता है हमारा टी। फोटो पर आप देख सकते हैं मैंने टी सीरीज का bearing दिखाया है। ये टी सीरीज का bearing ऊपर टी टाइप बना हुआ है, यहाँ पर हम कोई हुक या बोल्टिंग पर इसको आसानी के साथ यूज कर सकते हैं। इसके आगे आता है मेरा एफ बी। सिर्फ सिंगल एफ चार बोल्टिंग पर था, लेकिन एफ बी अगर इसमें बी लग गया तो ये हमारा तीन बोल्टिंग पर यूज होता है। फोटो में आप बड़े आसानी के साथ देख सकते हैं, ये इस टाइप का bearings होता है। इसके आगे सीरीज आती है मेरी पी ए। अच्छा, पी और पी ए दोनों एक जैसी सी है, यानी कि पी टाइप का ही पी ए है। इसमें फर्क क्या है, ए लगने के बाद आप देख सकते हैं फोटो में कि इसकी जो पंख निकले हुए जहां बोल्टिंग लगते हैं वो उसका साइज थोड़ा छोटा हो गया, यानी कि अगर हमारा जगह कम है तो हम पी ए का bearing यूज करेंगे, इसका साइज छोटा हो जाता है जहां पर बोल्ट लगते हैं। इसके आगे आता है मेरा एल पी। एल पी का मतलब लार्ज ले लेते हैं, यानी कि पी को आप बढ़ा दिया, इसके जो हमारे ये पंख निकले हुए जहां पर बोल्टिंग डलते हैं, ठीक है, आप फोटो में देख सकते हैं ये थोड़े बढ़ जाते हैं, तो ये एलपी सीरीज हो जाती है। इसके आगे आ जाता है हमारा पी एच, यानी कि पी, पी की जो सीरीज है, आप पी का bearing शुरू में देखा ही है, और एच, एच का मतलब हाइट, यानी कि पी को हाइट कर दिया, यानी कि जहां पर bearing है उसको हमने बढ़ा दिया, फोटो में देख सकते हैं, ठीक है। पी को यानी कि जहां पर हमारा bearings लगता है उस, उस होजिंग की हाइट हमने बढ़ा दी है, इसलिए इसको पी एच सीरीज बोल दिया है। ये पी का ही टाइप। इसके आगे आता है I P, यानी कि जो पी है उसकी हमारी थिकनेस यानी कि चौड़ाई होजिंग की वो हमने थोड़ी कम कर दी, तो वो सीरीज हो गई हमारी आईपी। फोटो में आप बड़े आसानी के साथ में देख सकते हैं। इसके आगे आता है हमारा एफ ए। एफ ए होता है हमारा स्विवल मोशन, यानी कि हम ऊपर हुक में टांग के और नीचे बड़े आसानी के साथ एक मोशन में चला सकते हैं, यानी कि किसी स्प्रिंग पर भी। इसका फोटो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये बड़े आसानी के साथ समझ में आ जाएगा। इसके आगे आता है हमारा यूसी के बाद में सी।
सिर्फ सिंगल सी लगाओ। अब सिंगल सी लगाए यानी कि पूरा होजिंग गोल है, कहीं भी हमारा जो बोल्टिंग का निशान होगा, बोल्टिंग की जगह होगी, वो उस होजिंग पर ही होगी। पूरा सी यानी कि पूरा का पूरा होजिंग फिटिंग कर देंगे, इसमें बोल्टिंग नीचे यानी कि कोई लैग्स नहीं होते। इसके आगे आती है हमारी series H A. H A का फोटो भी आप स्क्रीन पर आसानी के साथ देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि ये हेरिंग बोन टाइप में होता है, ये एक हंगर टाइप में होता है, जैसे लटकने वाला हंगर होता है ना, उस टाइप में होता है। आप फोटो में आसानी के साथ देख सकते हैं, ये इसकी पहचान है और बेसिक यूजेज है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि सबसे ज्यादा इनमें जो bearings यूज होते हैं यानी कि इन्हीं के टाइप है, स्टार्टिंग में मेरे लिखे हैं पी एफ एफ एल या एफ सी, ये चार bearing का मैक्सिमम यूज है और इन्हीं के ये टाइप है। लेकिन क्या है, अगर अलग अलग पोजीशन है तो हम इनके टाइप्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वीडियो में कोशिश की है कि uc bearings की जानकारी बेसिक मिल सके। अगर वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, जो चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा अगर कोई भी डाउट हो। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वीडियो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए।